व्यंजक के पदों के उदाहरण। बच्चों, अब तक हमने व्यंजक के पद, उसके गुणनखंड यानी फैक्टर और गुणांक यानी कोएफिशिएंट के बारे में जाना। आइए अब इनसे जुड़े कुछ उदाहरणों का हल ढूंढें। मोहन की आयु ए वर्ष है और उसके पिता की आयु उसकी आयु के तीन गुने से पाँच वर्ष अधिक है। तो उसके पिता की आयु कितनी होगी? चलिए मोहन के पिता की आयु को दर्शाने के लिए व्यंजक पता करते हैं। यहाँ पर मोहन की आयु ए वर्ष है। अब मोहन के पिता की आयु को दर्शाने के लिए हम ए में तीन का गुणा करते हैं। हमें तीन ए प्राप्त होता है और फिर पाँच का योग करते हैं, जिससे हमें तीन ए जमा पाँच प्राप्त होता है। अगर इस व्यंजक को ध्यान से देखें तो इसमें दो पद हैं, जिसका पहला पद तीन और ए के गुणा से बना है और दूसरा पद पाँच है तथा तीन और ए पहले पद के गुणनखंड हैं। आइए अब दूसरे उदाहरण को समझते हैं। मान लीजिए राधा के पास x पीले और y लाल गुलाब हैं। उसके भाई रमेश के पास राधा से आधे पीले तथा तीन गुने लाल गुलाब हैं। तो रमेश के पास कुल कितने गुलाब होंगे? आइए अब रमेश के पास कुल गुलाबों की संख्या को दर्शाने के लिए व्यंजक पता करते हैं। राधा के पास पीले गुलाबों की संख्या x है और लाल गुलाबों की संख्या y है। अब रमेश के पास पीले गुलाबों की संख्या पता करने के लिए x को दो से भाग करेंगे और लाल गुलाबों की संख्या पता करने के लिए y में तीन का गुणा करेंगे। इसी प्रकार रमेश के पास कुल गुलाबों की संख्या को दर्शाने के लिए दोनों रंग के गुलाबों की संख्याओं का योग करेंगे, जिससे हमें एक व्यंजक प्राप्त होगा, जो कि x बटा दो जमा तीन वाई है।
इस व्यंजक में भी हम दो पद देख सकते हैं, जिसमें पहला पद x बटा दो और दूसरा पद तीन वाई है। यहाँ पर व्यंजक के पहले पद x बटा दो के गुणनखंड x एक बटा दो है और दूसरे पद तीन वाई के गुणनखंड तीन वाई है। इन उदाहरणों से हमने सीखा है कि व्यंजक के पद और उनके गुणनखंड कैसे बनते हैं। अगले वीडियो में हम व्यंजकों से जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाओं को जानेंगे और इन्हें दूर करेंगे। धन्यवाद।